जाहिंद हेलो डियर स्टुडेंट्स पैरेंट्स एंडिये टू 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 थाउजन पुन्टीवन का जो एक्जाम 14 नावंबर को होने वाला है उसके लिए दून डिवन्स कैडमी के तमाम बैच फूल हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से उनकी प्रिप्रेशन अभी चल र किस तरह से उनकी पढ़ाई चल रही है किस तरह से उनकी टेरिंग चल रही है बहुत ही बहुत ही अच्छे निक फीचर है और वही रिजल्ट ओरेंटेट कोचिंग का एक महात्र साधने Avaliessa Online Studies अभए बात करूंगा आज April 2022 में जो एक्जाम होगा उसके बारे में इसके बैच इस के डेटेल के बारे में कब शेरू होगा किया उसका शेडुल रहेगा उसके बारे में आप से मैं बात करूंगा और इसके लखाओ और दे professora ओर जो एकजान होगा अप्रेल में होगा उसके जो हमारे बैचेस चुरू हो रहे हैं 22nd नवंबर से अप्रेल 10 2022 को एंडिय का एक्जाम होगा एंडिय वन का जो फस्ट एक्जाम होता है साल में वो उसकी डेट है 10 अप्रेल 2022 उसके लिए जो पैचेस की डिटेल है आप ज्यान से सुन लीजिए 22 नवंबर से हमारा पहला बैच शुरू होगा 29 नवंबर से 2nd बैच और लास्ट बैच 6 दिसंबर से शुरू होगा यह तीन बैच शुरू होंगे हमारे अप्रेल में जो 10 अप्रेल को 2022 में अंडिय वन एक्जाम होगा उसके लिए उसके लिए रेजिस्टेशन अलड़ी ओपन हो चुके हैं और जो भी बच्चे 30 सप्रमबर से पहले पहले अपना रेजिटेशन करा लेंगे जो कि हमारी ओनलाइन वैप साइन में इसका लिंक डिस्क्रेट्प्शन वोक्स में में डाल दूंगा 10 अथा 30 सप्टमबर से पहले पहले अपना रेजिटेशन कराएं और 2000 का शुरू आपको मिलेगा अगर आपने 30 दिसकाउंबर और दिसकाउंट कर सकते हैं इसके लावा सीडिया सीडिया बैच होगा जो स्टार्ट वही सेम अप्रेल लेवाल एक्जाम के लिए वह वह बाइस नवंबर से सेम तुन्टिनाइद आउंबर से और सिक्स डिसमबर से सीडिया स्काउंबर इसके लावा इमुसीट का भी जो नेक्स बैस के लिए हमारी कोचिंग स्टार्ट होगी आई मुसीटी प्लस कंपनी स्पोंसर्सी जो मर्चेंड नेवी का है वह फूर्थ अक्टूबर से अब सीधे एक्जाम जून जुलाई में जाके होगा नेक्स्ट इयर तो इसके लिए हमारे आप फूर्थ अक्टूबर से इसकी कोचिंग स्टार्ट हो जाईगी एमनेस के लिए भी जो मिलिटरी नर्सिंग सर्विसे से एमनेस के लिए भी हमारे चल रहे है जिसका हमारा पह क्रेश कोर्स है यह आपके लिए महाट्पून जानकारी है जो बच्चे 14 नूवंबर 2021 में एंडी टू का एक्जाम देंगे और किसी कारण से दुन डिफेंस अकेरमी जुएन नहीं कर सके रागुलर कोर्स में उनके पास स्टिल एक चांस है वह जुए जुएन कर सकते हैं द सब कुछ हमारी वेबसाइट www.dun-dependence-academy.com पे अवलेबल है अभी आपने हाली में सुना होगा कि सुप्रीम कोट ने गल्स के लिए भी एंडी एक्जाम के लिए उसके लिए अप्लाइ करने का उनको देने का अधिकार दिया है बट एज अफ नो नोटिफिकेशन फ्रॉम UPSC सच जैसी UPSC की तरफ से गल्स के लिए नोटिफिकेशन आ जागे कौन से बैच को कौन से कोर्स को ज्वाइन कर सकती है तो उसके लिए भी दून डिफेंस अक्याडमी ने पूरी प्रप्रेशन कर लिए कोचिंग के लिए और गल्स के लिए इस्पेशली हम 10 प्रसंट की की कोचिंग के लिए जैसे ही नोटिफिकेशन UPSC का जारी होगा उसके अपना आ जाना हाँ रजिस्टेशन आप अभी से करा सकती है हमारी वेबसाइट www.toondefenseacademy.com उस पर आप रजिस्टेशन करा सकती है कुछ बच्चे सोच रहे थे कि गल्स के ज्वाइन करने से कुछ से कम का जाएगी तो बच्चो इस पेशली में उनको बताना चाहता हूं कि गल्स की वज़े से आपकी वेइंसी में कोई फरक नहीं पड़ेगा गल्स की लिए सेपरेट वेकैंसी होगी और और अन्डियमें उनकी लिए सेपरेट सकॉडन बनेगा तो आपको घबराने की ज़रूरत नेगी गल्स के वेसे आपकी वेकंसि में फ़रक पड़ेगा गल्स के लिए separate vacancy रहेंगी जितनी भी रहें अभी कितनी होंगी क्या होंगी अभी इसका कुछ खुलासा नहीं हुआ बट जैसी आएगा उसका वीडियो बनाके हम डाल देंगे तो गल्स के आलसो जोई डीए जैसी यूपीस का नोटिविक्रिक्रिक्रिक्शन आजाएगा रि कुछ मेडिकल कंडिशन में कुछ फरक होगा बाकी तो सबकुछ सेम ही होगा पेपर वेगार सबकुछ सेम होगा पुरा प्रोसेजर सेलक्शन का सेम होगा तो यह तो इंपोर्टेंट जानकारी थी अगले बैचिस के लिए NDA गल्स के लिए CDSC FKT OTA के लिए MNS के लिए ने वी डवले SSR की वेकेंसी आने वाली है उसके भी बैचिस चल रहे हैं SSB इंट्रिव्यू की हमारे बैचिस चल रहे हैं जो पिछले साल पिछले बैच में जो रिकार्ट तो हमारे बच्चे क्वालिफाइब के रिटन टेस्ट उनकी SSB आजकल चल रहे हैं और कहीं की तरह ने चैनल है आप सबस्क्राइब कर लेजिए अब में को प्रेश कर लिजेए इसपेशली हमारा दिन दूण डिफेंस अकड़मी का टेलिगराम चैनल है उसको जरूर जौइन कर लिजिए संदीप सार दूण डिफेंस अकैडवी टेलिघर्स अप डाउनोड कर पर द जो इस साल क्लास 10th में अगले साल 11th में आएंगे वो बच्चे सीबीसी पोर्ड के हमारे का सकते हैं जो भी 11th 12th प्लस डिफेंस और मर्चेन भी की प्रप्रेशन करना चाहते हैं सीबीसी पोर्ड वाले बच्चे हम अगले साल से उनके लिए शुरू कर रहे हैं बहुत ही ज्यादा इस वक्त पुरेंदुस्तान से डीडी के लिए कि जल्दी से जल्दी सार कोर्स स्टाट किजिए फांडेशन का अब हमने अपनी लगब सारी तैयारी पूरी कर लिए जैसे दिवे असवाल गुपता जो की इसकी कोडिनेटर पूरी अकेड हैड रहेंगी जो की आर ऐमसी की एक्स सीनर फेकल्टी उनकी अंडर ये कोड़ेगा आपका मालो में आर अमसी से सारे बच्चे अरे एंडीय जाते हैं तो वह आपे काफी टाइम पढ़ा चुकी हैं सी कि डीटेल हमारी वेबसाइट www.dundefenseacademy.com पे अबलेबल है फिर से में कहा रहा हूं कि मिलते जुलते similar name जो है दून डिफेंस अकेडमी जैसे name उनसे मिलते जुलते नामों से साब धान रहे अगर आपको सच करते हैं तो संदीब सर्थ दून डिफेंस अकेडमी पूरा टाइप करें इदर उधर फसने से बचें और इस वक्त बहत्रीन क्लासिस चल रही है और बच्चों की पड़ाई बहुत अच्छे से जल रही है और इम शूर इस बार भी दून डिफेंस अकेडमी जो आने वाले अग्जाम है एरफोर्स नेवी के एक्जाम है उसमें फिर से रिकॉर्ड बनाएगा अभी हाली में हमने 15 अगस्त को अपने 16 साल कंप्लीट किया है अपने देखा होगा हम बहुत सारी वीडियो जो डाली है और एक बहुतिरीन डिकार्ड है आज 10,000 से जाता बच्चे आज आपने अगेडमी को देखिए सटिस्वाइए हुई है अपना पूरा सब कुछ रिचर्च कीजिए देखिए मेरे कहने से नहीं पूरा आकर देखिए इतिमान कीजिए सटिस्फाइ हो तो ही एडमिशन लेना कहीं भी एडमिशन लें पहले आपको पूरी जानकारी लेनी है तो यह पूरी डिटेल थी आने वाले जो हमारे कोर्स चल गी उनके बारे में हमारी वेब साइट में भी पूरा डिटेल है लिंक के तुरू भी आप देख सकते हैं पूरा डिटेल है अपना ख्यार लखें को वीट का जो प्रोटोकॉल इसको फॉलो करते ने हैं थैंक यू जाइन गुड लख